Tejasvini वो तो एक परवाज़ है, पुरजोर एक आवाज़ है, खामोशियों की है जुबां, चल दे तू चल दे कारवां, वो है जहाँ वो है जहाँ, लगती है जैसे आसमां, वो है यही वो रोशनी। Tejasvini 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 Tejasvini.
नमस्कार, Tejasvini में आप सभी का स्वागत है। धागों की दुनिया भी बड़ी अजीब होती है, जब वो आपस में बुने जाते हैं तो पूरा आकाश बन जाते हैं। और धागों की ये दुनिया, और अगर हम भारत के टेक्सटाइल्स की बात करें तो ये हजारों साल पुराना है। और टेक्सटाइल डिजाइनर की अगर हम बात करें, हिंदुस्तान की टेक्सटाइल डिजाइनर जो कि बहुत ही जानी मानी है अपने काम में, जिन्होंने इस क्राफ्ट को रिवाइव किया है, उसको पुनर्जीवित किया है, जिन्हें हाल ही में नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और जिन्हें इकत की क्वीन भी कहा जाता है, वो है हमारी आज की Tejasvini Madhu Jain. दिल्ली के पुराने कारोबारी परिवार से ताल्लुक रखने वाली Madhu Jain की रुचि शुरू से ही भारत के 2000 साल पुराने टेक्सटाइल्स में थी। भारतीय क्राफ्ट को पुनर्जीवित करने और टेक्सटाइल्स का संरक्षण करने के कारण उनका नाम स्वदेशी का पूरक बन गया है। फैशन जगत में जानी मानी Madhu Jain ने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ सतासी में अपना लेबल लॉन्च कर की। गांव-गांव में घूम-घूम कर बुनकरों और पारंपरिक कपड़ों की समझ का विस्तार कर मधु ने नए टेक्सटाइल्स भी बनाए जो पूरी तरह से ऑर्गेनिक हैं और अपनी डिजाइन और क्वालिटी के लिए जाने जाते हैं। मधु ने ओडिशा की इकत, आंध्रा की कलमकारी, असम की मेखला चादर के साथ कई प्रयोग किए हैं। उनके बनाए बांस फाइबर से बने कपड़ों ने उन्हें दुनिया में एक अलग ख्याति दिलाई। हाल ही में नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित Madhu Jain 500 से ज्यादा मास्टर क्राफ्ट्समैन और बुनकरों को रोजगार दे रही हैं। भारत के हथकरघा उद्योग और परंपरागत कला को पुनर्जीवित करने वाली Madhu Jain है हमारी आज की Tejasvini. तो आइए मुलाकात करते हैं इकत की इस ब्यूटी क्वीन से जिनका नाम है Madhu Jain. बहुत बहुत स्वागत है मधु जी आपका।
Thanks for having me over. बहुत
तो मधु जी, ये अगर हम कहें कि आपने जो भारत का जो पारंपरिक जो हमारी विरासत है, जो हमारा टेक्सटाइल है, उसको रिवाइव करने का काम आपने किया है, अगर हम पूछें कि आपका फैशन स्टेटमेंट क्या है?
uh, मेरा फैशन स्टेटमेंट ये है कि हमारा जो देश है Our country has a rich 2000 साल पुरानी you know art and craft tradition, textile tradition which dates back to the Rigvedic period, तब से है।
हम्म। ji. हम्म हम्म
और uh, हम लोगों को अपनी जो हमारी जो टेक्सटाइल्स हैं, हम लोगों को उस पर फोकस करना है और चीज़ों पे नहीं। हमको अपनी सभ्यता कायम रखनी है। मेरा यही जीवन का उद्देश्य है कि मेरे को जहाँ तक जो भी मैं कर सकती हूँ, मुझे कर अपने पूरे लाइफ को डेडिकेट करना है इस कला शैली, टेक्सटाइल शैली, क्राफ्ट टेक्निक्स को you know कि ये आगे जो की जो पुश्ते हैं उनको अनुभव कर सके और उनकी सुंदरता और अपनी कल्चरल सभ्यता से वाकिफ रहें।
जी, तो मधु जी, जब आपने ये काम शुरू किया था तो क्या, वैसे तो आप एक कारोबारी परिवार से आती हैं, लेकिन उस वक्त जब आपने सोचा कि मैं धागों में कुछ करूंगी, मेरी जो इमेजिनेशन है उसको, उस क्रिएटिविटी को मैं का, का मेरा आसमान जो है वो उसे चलाऊंगी, तो उस वक्त क्या कुछ परेशानियां आपके सामने आई थी?
देखिए, मैं एक बहुत कंजर्वेटिव बैकग्राउंड से हूँ।
हम्म
You know, हम लोग uh, जैसे it was a very conservative Jain Baniya Marwari household, और हमारे इन 1987 जब मैंने निर्णय किया था कि ये जो मेरा जो इंटरेस्ट है टेक्सटाइल्स में, this passion which I have for textiles, to formalise it into a you know career option.
हम्म
जब मैंने ये निर्णय लिया था, आ, हमारे यहाँ की, हमारी कम्युनिटी की बहुत कम महिलाएं घर से बाहर निकल के कुछ करती थी अपने साथ, any kind of occupation.
हम्म हम्म
So initially uh, people were very skeptical. They said like uh, you and काम करना, नो, <laughs> कभी नहीं, कुछ नहीं हो सकता है।
<laughs> अच्छा, हाँ, अच्छा,
But the fact that uh, nobody thought कि कोई I could do it, I took it up as a challenge.
हम्म, अच्छा, तो ये कहाँ से आपको ख्याल आया कि मैं टेक्सटाइल्स में कुछ करूंगी? मतलब आपने कोई फॉर्मल ट्रेनिंग भी शायद नहीं ली थी?
<laughs> Actually what happened was, बहुत छोटी उम्र से मेरे को टेक्सटाइल्स में रुचि थी।
अच्छा,
My father, मेरे पिताजी जो थे वो बहुत, he was a collector and despite उस ज़माने में लोग इतने पढ़े लिखे होते नहीं थे। मेरे फादर जो थे वो उनके he had beautiful residences all over India, और उनका उनका जो टेस्ट था वो कोई महाराजा राजा से कम नहीं था।
हम्म हम्म
तो आई ग्रू अप उनको देखते हुए, देखते हुए कि उनके जो एक एक घर है उसमें किस किस्म के कालीन हैं, किस किस्म के शैंडलियर हैं, किस किस्म की क्रॉकरी है। और वो मेरी मा, माता जी की एक एक साड़ी खुद चुनते थे।
Oh, how sweet.
You know, he used to dress her up.
या Oh
So maybe I think he was a huge influence on me.
हाँ हाँ। तो फिर जब आपने सोचा कि मैं ये सब करूँगी तो घर वाले आ, किस प्रकार से उस चीज़ को देख रहे थे? क्योंकि वो समय जैसे कि आप कह रही थी और जिस तरह से आप बता रही कंजर्वेटिव फैमिली से आप बिलोंग करती है, तो किस तरह के चैलेंजेस आपके सामने आए उस वक्त?
देखिए, 1987 में there was a huge gender disparity. औरतें घर के बाहर, जैसे मैंने आपको पहले मेंशन करा था, घर के बाहर जाके काम नहीं करती थी, लीस्ट अलोन इनहेरिट प्रॉपर्टी। औरतों को वो मौके नहीं मिलते थे जो आज की तारीख में औरतों को मिल रहे हैं।
हम्म।
But I felt I was given a good education, like I am from Delhi School of Economics. मेरे को कुछ करना था एंड मेरी रुचि टेक्सटाइल्स में एक पैशन था। It was like for me it was a इबादत and I had to take it further.
हम्म।
तो मेरे मन में जो अ, अरमान थे, पैशन था, जुनून था, तो उसको ध्यान रखते हुए मैंने ये बहुत बड़ा कदम अपनी लाइफ का उठाया।
<laughs> अच्छा अच्छा, ये बताइए, जब हम फैशन की बात करते हैं तो फैशन मतलब ग्लैमर, फैशन मतलब चकाचौंध, फैशन मतलब बाहर के ब्रांड्स, मतलब एक अलग ही तसव्वुर आँखों में आता है।
<laughs>
लेकिन आपने जो भारतीय जो कपड़ा उद्योग है और उसकी जो फाइनर चीज़ें हैं, आपने उनको उठाया। क्या कि, कुछ लोगों ने उस वक्त ये कहा था कि भाई ये कहाँ आप दूसरी तरफ जा रहे हो, कुछ और देखो, फैशन में भी बहुत सारे आयाम हैं, लेकिन आपने स्टिक किया भारतीयता की तरफ।
मैं आपको ये बात से वाकिफ़ करना चाहती हूँ। Very early in my career मैंने रियलाइज़ करा कि मेरी जो स्पेशलिटी है वो बहुत नीश स्पेशलिटी है।
हम्म। हम्म।
For me, you know, I decided कि मैंने मेरे को to use the weave as a form of embellishment rather than zardozi, dabka, you know, different chikankari, different embroidery forms.
hmm. hmm. hmm.
क्योंकि मेरे को टेक्सटाइल से इतना प्यार था। आई मीन, जब मैं डिफरेंट डिफरेंट वीव फॉर्म्स को, अपने इंडियन वीव फॉर्म्स को देखती थी, मैं रियलाइज करती थी कि जो हमारा बुनकर है, he is like the textile is the king, the weaver is the greatest mathematician of them all.
हम्म।
उनसे बढ़ के कोई है नहीं।
हम्म।
और इस और फैशन बहुत पावरफुल टूल है to bring about change of mindsets.
True.
So that's why I decided to bridge craft, textiles and fashion together. और इस फैशन के माध्यम से ये आम जनता को ये उत्साहित करना कि हम लोग अपनी भारतीय सभ्यता की तरफ देखें rather than looking towards the West.
हम्म। या या तो आपको इकत क्वीन कहा जाता है, इकत से क्यों इतना विशेष मोह है आपका?
या मुझे खुद पता नहीं है।
नहीं, मुझे भी बहुत अच्छी लगती है <laughs> मगर मैं आपसे जानना चाहती हूँ।
या मेरे को खुद पता नहीं है मेरे को इकत से इतना मोह क्यों है, to be very honest.
Hmm.
But there are some things जिसके तरफ आपकी रुचि बहुत ज़्यादा होती है।
हम्म।
जैसे इकत में मेरे को लगा कि जो जेन्युइन इकत होती है वो सालों चलती है और उसकी वीविंग इतनी इंट्रिकेट होती है कि जैसे आपके पुश्तों पुश्तैनी इकत अगर किसी के पास हो, पुश्तैनी इकत साड़ी या कुछ, उसकी वीविंग और आज की वीविंग में अगर आप ध्यान दें बहुत कम बुनकर हैं जो उस प्रकार की वीविंग कर सकते हैं।
अच्छा। हम्म। अच्छा। हम्म।
ये धीरे धीरे सब लुप्त होती जा रही है।
तो क्या ये मशीनों से भी की जाती है?
देखिए, आज की the harsh reality of life is कि आज की तारीख में पावर लूम का बहुत बड़ा रोल होता जा रहा है और वो जो कॉमन कंज्यूमर है अनफॉर्चुनेटली डिस्टिंग्विश नहीं कर सकता है कि पावर लूम का ये प्रोडक्ट है या हैंडलूम का ये प्रोडक्ट है।
हम्म। हम्म। हाँ। कोई एक टिप देना चाहेंगे जिससे ये पता चल जाए कि ये पावर लूम का है या हैंड?
It is very difficult to make out, very very difficult to make out.
अच्छा। और आपने तो डबल इकत का काम आपने किया है, वो क्या होता है?
See, double ikat वो होता है जहाँ वॉप एंड वेफ्ट दोनों इकत होता है, because ikat is basically a resist tie and dye technique where you, uh, you know tie and dye both the warp, and if you tie and dye the weft as well, then it's a double ikat.
hmm. अच्छा, तो ये बताइए कि इकत सिर्फ भारत में ही नहीं, विदेशों में भी इकत का काम होता है?
I'll tell you, ikat is derived from the Malaysian word mangikat, which means to knot or to bind.
hmm. Hmm.
And it was the spice route through which, अगर आप देखेंगे all the spice route countries like Indonesia, Thailand, Laos, Cambodia, you know, they are the main centers of ikat. But the finest double ikat you have in the world is either in Okinawa, Japan, or in Patan in Gujarat, which is known, and it is known as Patan Patola.
hmm. अच्छा, वो पाटन पटोला तो बहुत ही महंगा होता है, मुझे मालूम है उसकी साड़ियां लाखों रुपए की बनती हैं, वो क्यों?
Yeah. देखिए, एक तो एक पाटन पटोला की जो साड़ी है उसको बनाने में बहुत समय लगता है।
अच्छा।
एंड uh, आजकल बहुत फेक्स मार्केट में फ्लड हो रहे हैं पाटन पटोलास के। पाटन पटोला की साड़ियाँ मुश्किल से गिनी चुनी बनती हैं, वो भी पाटन में, और वो सिर्फ एक या दो परिवार हैं जो बना रहे हैं, और बड़ौदा में एक परिवार है जो बना रहा है।
हम्म, बनाते हैं। हम्म।
Otherwise most of them, 75% of the Patans जो आपको मार्केट में दिखेंगी वो सब फेक हैं।
हम्म। तो एक डाइंग आर्ट को पुनर्जीवित करने का काम कर रही हैं Madhu Jain और इसीलिए उनको नारी शक्ति अवार्ड से भी नवाजा गया इस साल। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, Tejasvini में तुरंत हाजिर होते हैं। आप देखते रहिए हमारा ये कार्यक्रम। Tejasvini में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हमारे साथ टेक्सटाइल डिजाइनर Madhu Jain बैठी हैं, जिन्होंने कि भारतीय पारंपरिक विरासत, जो कपड़े की हमारी विरासत है और उसकी जो छवियाँ हैं उनको जिंदा रखने का काम कर रही हैं। हमें, हम जानते हैं कि ये डाइंग आर्ट है और अगर आज भी आप बाहर बाजार में खरीदने चलें तो जैसे आप कह रही हैं फेक बहुत मिलता है और अगर मिलता है तो बहुत महंगा, तो जाहिर है इसको जो काम करने वाले लोग हैं वो भी आज हाशिए पर पहुंच गए हैं। लेकिन हमें पता है कि आप बहुत सारे ऐसे लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे रही हैं।
देखिए, मैं आपको ये बात आ, आज एक साफ-साफ ये समस्या आपके सामने मैं आपको बता रही हूँ। जो हमारे जो वीवर्स हैं, they probably might be the last generation of weavers जो हमारे पास इस I mean India में है।
हम्म। हम्म।
इनके बिकॉज ये इन्होंने कला अपने पुरखों से सीखी, because this was the best form of गुरु शिष्य परंपरा, बेस्ट एग्जाम्पल आपके सामने।
बिल्कुल।
बाप बेटे को सिखाता था, बेटा अपने बेटे को सिखाता था, पुश्त, इट वाज पुश्तैनी कैरिंग ऑन, या पीढ़ी पीढ़ियों से चली आ रही थी ये आर्ट।
हम्म। हम्म। पीढ़ी दर पीढ़ी चलता था। हाँ।
बट अब जो उनके बच्चे हैं, बिकॉज एक तो रेन्यूमरेशन बहुत कम है।
हम्म।
When I know when I sell a handloom product, I people come and say, why so expensive?
हम्म। या।
You have to give the weaver his due. You have to give them proper remuneration. You have to give them money on time. If you do not do that, there is no second generation who is going to take this art and craft form forward.
Hmm.
There is nobody. And this is where all of us as conscious, you know, Hindustani citizens, हम सबको इंटरवीन करना चाहिए और इसके, इसको सीरियसली लेके कुछ करना चाहिए।
या मधु जी, आपने बाँस, अ, से भी आपने फैब्रिक बनाया है, अ, और इसके लिए आप विशेष तौर पर दुनिया में आपको जाना भी जाता है। ये बाँस से फैब्रिक का आइडिया कैसे आया और कितने वर्ष लगे आपको इस काम को करने में?
देखिए, मैं एक, जब एक देयर समथिंग कॉल्ड डेस्टिनी, मुझे नहीं पता बैम्बू कैसे मेरी जिंदगी में आया।
हम्म।
<laughs> वैसे मैं, it came into my life और you know how it really happened, but जब आया it was like a karmic connect.
Hmm.
You know, मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं बैम्बू के साथ कभी काम करूँगी, बट जब मैंने काम करना शुरू करा, मैंने बहुत सारी चीज़ें रियलाइज करी।
हम्म।
मैंने रियलाइज करा नंबर वन दैट हमारा जो देश है वो दुनिया का second largest bamboo producing country in the world है, जो, और ये बात बहुत कम हिंदुस्तानी जानते हैं।
hmm. हम्म।
The first largest country which produces bamboo is China. Secondly, bamboo जो as a fibre can very easily blend with other fibers to create a totally नया, absolutely new textile.
अच्छा।
तीसरी चीज ये है कि it is pocket friendly and, uh, it's biodegradable.
Hmm.
It protects you. It's 100% biodegradable. It is as biodegradable as you and me.
अच्छा।
जैसे अब एक, अगर आप एक रेयॉन या विस्कॉस का कपड़ा लेंगे, उसको दो साल, दो सौ साल लगेंगे टू, यू नो, टू खत्म होने में।
हम्म। खत्म होने में। हम्म, बिल्कुल।
And, uh, you, you cannot, you know, harm the environment more than what it has already been harmed.
हम्म।
Bamboo का जो कपड़ा होता है वो एंटीबैक्टीरियल होता है।
अच्छा।
Okay, it's, uh, uh, easy to maintain, it retains the body temperature. ये इसको बहुत कम पानी की आवश्यकता होती है। और, uh, एक और चीज़ है दैट, uh, इसको, uh, ये बहुत जल्दी उगता है।
हम्म।
It's one of the fastest growing grasses in the world because bamboo के तरह तरह के वो होते हैं ब्रीड्स।
तो तो लगभग कितने साल लग गए थे आपको इससे ये प्रयोग करने के लिए?
15 साल, but I think it was worth it.
अच्छा। या तो लेकिन कमर्शियल इसका क्या मतलब, कहाँ से ये बाँस का कपड़ा हमको मिलेगा?
<laughs> देखिए, अभी हम लोगों ने इसको डेवलप करा है।
हम्म।
We are waiting, uh, we have, we've just started marketing It. But number one, what I'm working towards is I'm working towards the right positioning for this textile, creating awareness about this textile, trying to educate the masses about this textile.
तो मतलब इस कपड़े से आप कुछ भी बना सकते हैं, या ये ये किस किस्म का कपड़ा रहता है, या ये क्या ये थोड़ा मोटा रहता है, पतला रहता है, फाइन रहता है, क्या इसकी क्वालिटी, क्या इसका स्वरूप कैसा है?
इसका स्वरूप यह है कि ये देखने में बहुत सुंदर है।
इसकी साड़ियां बनती हैं?
Of course, we, we did some beautiful saris with it.
Oh really?
And uh, I'll tell you इसकी खासियत क्या है। इसकी खासियत यह है, हमने जब इसको बनाया, we combined it with silk to give it a very soft texture.
Hmm
This can be worn both in summer, it इसको गर्मियों में और सर्दियों में दोनों में पहना जा सकता है।
हम्म
और इसकी खूबी ये है इस कपड़े की कि हम लोगों ने इसको जो जिस फॉर्म में दुनिया के सामने पेश किया, we used world ikat traditions. जैसे हमने इसमें आंध्रा इकत ट्रेडिशन यूज किया, उज़्बेक इकत ट्रेडिशन यूज किया, we used Indonesian ikat traditions. So we showed what we are capable of with this new textile, that it can be used anywhere in any part of the world.
चलिए हम वेट करेंगे आपके इस <laughs> कपड़े की कि वो मार्केट में आए और लोग उसको खरीदें। लेकिन ये बताइए कि इस बीच में आपने कई और छोटी छोटी चीज़ों को भी बहुत रिवाइव किया। नक्शी कांथा उसमें से एक है, आ, इसके अलावा ढाका की मलमल जिसे हम लोगों ने भूला दिया था या बिसरा दिया था, उसको भी रिवाइव करने में आपकी भूमिका रही है।
Actually क्या हुआ, uh, मैं आपको एक uh, in 1996 आई मेरे को इनवाइट किया गया था to work with BRAC, which is the largest NGO in the world in Bangladesh.
हम्म Hmm
And for me, ये एक बहुत अद्भुत अनुभव था, because वहाँ पर मैं गई थी as you know just a spectator to see कि ये लोग क्या कर रहे हैं। और मैंने जीवन की बहुत बड़ी एक सीख वहाँ से सीखी, एम्पावरमेंट कैसे होती है।
हम्म
वहाँ पे see Bangladesh is a poorer country than India. वहीं सेम गांव, सेम इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम्स, नथिंग।
हम्म
पर कैसे वो लोग, लोगों को उनके जो सेंटर्स होते थे, उन्हें लोगों को, सारी महिलाओं को ऑर्गेनाइज करा हुआ था।
हम्म
जैसे डे ब्रेक पे सारी महिलाएं उस सेंटर में आती थी, काम करती थी ऑन क्राफ्ट, एम्ब्रॉयडरीज, नक्शी कांथा की।
हम्म
और कैसे वो जैसे जब धूप वो सनसेट पे वो वापस अपने घर चली जाती थी।
हम्म
And their products lined all the major stores in the world, like from Harrods, Selfridges, Macy's, they were there everywhere. So this is what, how I, I learned the lesson of empowerment firsthand. और मैंने I went to the Jamdani village. I traveled to Manikganj, Jamalpur, so many areas. And हम लोगों ने फर्स्ट हैंड देखा कि जिस किस्म का कान, ईस्ट बंगाल कांथा स्टिचेस और वेस्ट बंगाल कांथा स्टिचेस बिल्कुल अलग हैं। और we the East Bengal kantha stitches were lost to us after partition. So मैंने कोशिश, छोटा सा यू नो कोशिश थी to restore it and revive it and use the fashion का माध्यम से पूरी यू नो वापस पेश करना। But believe me, the experiment was a huge flop <laughs> because uh, people at that time were not ready for, उस वक्त हैंडीक्राफ्ट्स, हैंडलूम्स कहाँ फैशन में था।
My God. अच्छा ये बताइए, क्या ये आज फैशन में, क्योंकि जिस तरह का फैशन आज हम देख रहे हैं उसमें हमें बहुत कम दिखता है कि अपना ट्रेडिशन, अपना कपड़ा, अपना वीव हमें कम नज़र आता है। मतलब अ, अगर आप मेन स्ट्रीम में कहें तो वो हमें कम नज़र आता है। इसकी क्या वजह है?
एक तो मेरे को लग, what I strongly feel is धीरे धीरे ट्रेंड बदल रहा है।
अच्छा।
ये जो हमारे जो प्रेसिडेंट है fashion design council of India के श्री सुनील सेठी, वो लास्ट कुछ सालों से काफ़ी इनिशिएटिव्स स्टार्ट कर रहे हैं जिससे डिज़ाइनर्स अपनी सभ्यता की तरफ देखें, which I think is absolutely wonderful.
हम्म हम्म
तो आजकल अगर आप लास्ट चार पाँच साल से कलेक्शंस जो देख रहे हैं at the fashion week organised by the Fashion Design Council, आप उसमें देखिए हर एक साल किसी टेक्सटाइल पे फोकस होता है।
जी।
तो as I told you, fashion is a very very powerful tool and the ripple effect is there in front of you.
या वैसे तो पूरी ज़िंदगी और पूरा जीवन जब इस तरह की चीज़ से आप जुड़ जाते हैं तो उसी में लग जाता है, मगर उसके अलावा कुछ और शौक है आपके लाइफ में?
<laughs> Well, I'm very fond of uh, looking, trying regional cuisines, experimenting with them.
ओह, आहा,
Very, very fond of it. मुझे ट्रैवल करने का बहुत शौक है और uh, अपने बच्चों के साथ टाइम बिताने का बहुत शौक है, अगर मिल जाए तो।
या अगर मिल जाए तो। अच्छा ये बताइए मधु जी, चलते चलते ये जो जिस काम का आपने बीड़ा उठाया वो एक मुश्किल काम है, लेकिन वाकई अगर आप ऐसा करते हैं तो ये एक देश की सेवा भी मानी जाती है, क्योंकि आप अपनी चीज़ों को रिवाइव करते हैं।
हाँ जी,
क्या कुछ आगे भविष्य में आप करना चाहती हैं, क्या कुछ आप एम लेके आप क्या चल रही हैं?
मेरी बेसिक एम ये है कि मुझे डिज़ाइन इंटरवेंशन दे के यू नो ये जो हमारी uh, जो टेक्सटाइल टेक्निक है उसको कायम रखना है थ्रू डिज़ाइन इंटरवेंशन।
और जो यंग डिज़ाइनर्स हैं उनके लिए आप ख़ास तौर पर क्या कहना चाहेंगी जो इस फील्ड में आना चाहते हैं?
मैं उनको यही बोलूँगी कि कभी हिम्मत नहीं हारना, क्योंकि मैंने कभी हिम्मत नहीं हारी। Because as I mentioned we had collections which flopped, some were hits, some were misses, and uh, कभी मन छोटा नहीं करा। अगर मन छोटा कभी हुआ भी, मेरे को you know हमेशा मेरे को याद आया कि बापू के डंडे ने पूरे देश का सोचने का तरीका बदल दिया था।
या
बापू का डंडा बाँस का था।
अरे कितना खूबसूरत है।
<laughs> या
तो मतलब आप चाहती हैं कि जो बाँस में जो आपने एक्सपेरिमेंट किया है ये इसे आप और आगे ले जाएँ।
we have to because you have to understand आज के एनवायरनमेंट्स के देख के, द एनवायरमेंटल कंसर्न्स को देख के हम सबको अपनी कंजम्पशन पैटर्न्स चेंज करनी पड़ेंगी। अगर हमने कंजम्पशन पैटर्न्स चेंज नहीं करी तो I don't see a great future ahead for हमारी जो आने वाली पुश्त है उसके लिए।
जी, और हमें पूरी उम्मीद है कि आप इसी काम में लगी रहेंगी और इसको और ज़्यादा पॉपुलराइज करेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए Madhu Jain जी, बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you, pleasure being here.
तो ये थी Madhu Jain जिन्होंने टेक्सटाइल के क्षेत्र में अपना परचम लहराया है और भारत की परंपरागत टेक्सटाइल को वो आगे बढ़ाने का काम कर रही हैं। अगले हफ्ते एक नई Tejasvini के साथ हम आपकी मुलाकात कराएँगे। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।